Dear ICSE and ISC student 2023 के बोर्ड एग्जामिनेशन रिजल्ट कब आएंगे इसको लेकर अनऑफिशियली ऑफिशियल रिपोर्ट में बताने जा रहा हूं। मैंने कल बताया था कि ये रिजल्ट किसी भी कीमत पर इस वीक नहीं आने जा रहा है। नेक्स्ट वीक इस विषय पर डिस्कशन है, जैसा कि CISCE की अपनी इंटरनल मीटिंग है, यह मीटिंग नेक्स्ट वीक तक चलेगी और उसके बाद ये टाइम टेबल तय होंगे, यानी कि ट्वेंटिथ के अराउंड में ये रिजल्ट आने की संभावना है। और उससे पहले CISCE चीफ खुद आकर इस बात को अनाउंस करेंगे कि किस समय किस दिन रिजल्ट आने हैं और ऑन एन एवरेज सैटरडे को ये रिजल्ट आने की संभावना इस बार बताई गई है। यह एक आकलन है। आप प्रूफ देख लीजिए स्क्रीन पर कि कितने टाइम्स नाउ ने कल दोपहर में यह इंफॉर्मेशन दिया और उसी की सब्सिडरी ऑर्गेनाइजेशन है इकोनॉमिक टाइम्स, उसने भी कल यह अपडेट दिया है कि नेक्स्ट वीक पॉसिबिलिटी है और नेक्स्ट वीक तक जो CISCE से जुड़े हुए ऑफिशियल है वे बताते हैं कि इस रिजल्ट के मार्किंग को कंप्लीट कर लेने के बाद, कंफर्मेशन कर लेने के बाद, रिजल्ट के डेमो होने के बाद ही ये रिजल्ट आएंगे। ये रिजल्ट आप सोचते हैं कि वेबसाइट पर अपलोड कर दिया, सर्वर से लिंक कर दिया और रिलीज कर दिया, ऐसा नहीं होता है। सबसे पहले देखा जाता है कि ICSE एंड ISC के स्टूडेंट टोटल नंबर कितने हैं और उससे 10 टाइम्स मल्टीप्लाई कर दिया जाता है कि इतने ट्रैफिक उस पर्टिकुलर दिन के उस पर्टिकुलर टाइम में आएंगे तो क्या CISCE का सर्वर सस्टेन करेगा, और अगर यह सर्वर सस्टेन करता है तो कितना सस्टेन करेगा, कितने घंटों के लिए। कुछ घंटों के लिए इसके पावर को मल्टीपल एक्सट्रीम लेवल तक पहुंचा दिया जाता है, क्योंकि शुरुआत के 2 से 4 घंटे यहाँ पर ट्रैफिक अनलिमिटेड होते हैं। Student, friends, kith and kin, school और टीचर्स और न जाने क्या क्या। तो यहाँ पर जो होते हैं इससे भी तैयारी करनी होती है CISCE को। दूसरी बात है डेटा के अपलोडिंग हो चुके हैं और इसको कई बार मल्टीपल डेमो किए जाते हैं ऑल ओवर इंडिया से। मैंने कहा कि school results at school, school जो फर्स्ट टायर के स्कूल है जहां पर CISCE अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के क्वेश्चन पेपर को सेट करवाती है या जहां पर बोर्ड एग्जामिनेशन के कॉपी को रखे जाते हैं, प्रत्येक स्टेट के कुछ डिस्ट्रिक्ट में जहां पर CISCE के बहुत सारे स्कूल होते हैं उनमें से एक या दो फर्स्ट टायर स्कूल होते हैं, वहां पर उस पूरे डिस्ट्रिक्ट की कॉपी को रखी जाती है। चूंकि इंटर स्टेट आंसर शीट इवैल्यूएशन यानी कि कॉपी चेकिंग होता है, तो वो एक ही दो स्कूल में होते हैं। CISCE अपने हेडक्वार्टर में पूरे कॉपी को नहीं बुला लेती और कुछ लोगों के देख रेख में या जितने रीजनल ऑफिस है वहाँ पर एक कॉपी चले जाते हैं, जहाँ पर CISCE के बहुत सारे रीजनल ऑफिस खुले हुए हैं और वहाँ पर इनको देख रेख में भी जब बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्ट हो जाते हैं दो वीक के बाद या फिर दो मंथ के बाद डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं कॉपी को, तो उसके बाद स्टूडेंट का क्लेम भी नहीं बनता है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए CISCE पूरी तैयारी कर रही है कि किसी तरह के एरर नहीं हो। डेटा का फोर टू फाइव टाइम्स रीचेकिंग हो रहा है जिन जिन सेंटरों से एक कॉपी के मार्कशीट भेजे गए हैं और जब कॉपी दूसरे सेंटर पर भेजे गए जहां पर सुरक्षित रख रहे हैं, वहां से भी नॉमिनल एक मॉडल के रूप में या एट रैंडमली कुछ कॉपी से डेटा को कंफर्म किया जाता है कि सही है न, ताकि एक्यूरेट 100% किसी भी स्टूडेंट के लाइफ के साथ न खेला जाए। ऐसा ऐसी तैयारी होती है और इसके बाद रिजल्ट आते हैं, तो इसमें समय लगता है। और इन सब से बढ़कर है CISCE अपने सर्वर को स्ट्रांग करती है। साल भर उसके सर्वर, उसकी वेबसाइट पर नॉमिनल ट्रैफिक आते हैं और वो टेन थाउजेंड से लेकर वन लाख तक ट्रैफिक आएंगे, लेकिन डेली। लेकिन जब ये रिजल्ट निकलने होंगे तो यह ट्रैफिक करीब करोड़ में पहुंच जाते हैं। तो उस कंडीशन में क्या होगा, लोग मोबाइल से, टैब से, लैपटॉप से, डेस्कटॉप से और न जाने कहाँ कहाँ से एक्सेस करते हैं, तो रिजल्ट सही ढंग से एक्यूरेटली आप तक मिला जाए, इसके लिए CISCE की अभी पूरी तैयारी चल रही है। तो इस वीक तो आपको अब कुछ होने नहीं है, फिफ्टींथ के बाद ही ये रिजल्ट आपको कंफर्म होंगे। ट्वेंटी तक, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री तक आपके बाद सारे पिक्चर क्लियर हो जाएंगे, जो मेरी जानकारी है। और जो लोग टेन से फिफ्टीन कर रहे हैं, आई बेट देखते हैं कौन सही होता है। और बस चार दिन की बात है। और CISCE चीफ, मैं एक बात और बता दूं, CISCE चीफ जब एक दिन अपने रिजल्ट को अनाउंस करता है तो उसके तीन दिन बाद ये रिजल्ट आते हैं। इसी बीच 2024 बैच के स्टूडेंट के लिए most likely question bank with latest syllabus Oswal publication की ओर से ये पल प्रोवाइड किए गए, जिसको मैंने खरीदा है अमेजॉन से, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी, वहां से परचेज करते हैं या अपने जूनियर को रिकमेंड करते हैं तो काफ़ी बेनिफिट होगा। इस समय ट्वेंटी से थर्टी परसेंट डिस्काउंट पर दिए जा रहे हैं, तो यह एक बड़ी बेनिफिट है। तो इन सभी के साथ बने रहते हैं और आगे मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना याद रखिए, आप सब्सक्राइब कीजिए।